3.0 का पहला बजट पेश होने के बाद विपक्ष लगातार मोदी सरकार पर हमलावर है। तो वहीं यूपी के उच्च शिक्षा मंत्री योगेंद्र उपाध्याय ने बजट को काफी सकारात्मक बताया है। उपाध्याय ने कहा है कि केंद्र का बजट सभी लोगों को एक साथ मिलकर चलने वाला है। उन्होंने कहा कि युवाओं, महिलाओं और किसानों का विशेष ध्यान रखा गया है। हमारे ब्यूरो चीफ उत्तर प्रदेश के अनूप सिंह ने उच्च शिक्षा मंत्री से खास बातचीत की है, आप वो सुनिए।
देश का केंद्रीय आम बजट भारी भरकम पेश हुआ और वहीं विपक्ष हंगामा करना शुरू कर दिया है। हमारे साथ बात करने के लिए योगेंद्र उपाध्याय सर उच्च शिक्षा मंत्री हैं। सर, पहले तो आपकी बजट पे प्रक्रिया चाहेंगे कि वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण अब तक का सबसे बड़ा बजट, भारी भरकम, सभी वर्गों को साध कर चलने वाला बजट पेश किया है और विपक्ष हंगामा कर रहा है।
देखिए, ये बजट विशेष बजट है। इसमें गाँव, गरीब और किसान,बेरोजगार नौजवान को नए रोजगार देने की उड़ान,महिलाओं का सम्मान, उद्योगों के उत्थान, राष्ट्रीय स्वाभिमान,विकास को नई पहचान, बीमार को आयुष्मान, 140 करोड़ भारतवासियों के निर्माण का बजट है। अब इस सबसे अनजान विपक्ष कुछ भी कहे, वह स्वयं भी जानता है कि वह गड़बड़ कर रहा है, लेकिन ये बजट ऐसा बजट है कि ये सबका समावेशी है। इसमें अंत्योदय की पावन भावना है, विकास की असीम संभावना है, विकसित भारत की कल्पना है और प्रत्येक वर्ग की सब समृद्धि की अवधारणा है। इसलिए बजट समग्र में बजट है।
नायडू, नीतीश और उत्तर प्रदेश के लिए विशेष तरीके से वहाँ पर पैकेज है। उत्तर प्रदेश में भी खजाना खोल दिया है, चाहे बुलेट ट्रेन की बात करें, बताया जा रहा कि लखनऊ कानपुर चलेगी, लेकिन उसके बाद मायावती कह रही हैं कि कुछ चंद लोगों के लिए, मुट्ठी भर लोगों के लिए बजट है।
देखिए, विपक्ष का काम तो अनावश्यक खामियाँ निकालना है, वरना जो बड़े प्रदेश हैं जहाँ बड़ी संख्या में लोग रहते हैं, ये जनता जहाँ ज़्यादा बड़ी होगी वहाँ पर निश्चित रूप से उतना संभावना ज़्यादा होंगी बजट के अनुदान के हिस्से की। उत्तर प्रदेश एक बड़ा राज्य है, आंध्र प्रदेश बड़ा राज्य है, बिहार बड़ा राज्य है, तो इन सबको विशेष, जो कहते हैं ना विशेष सुविधा, विशेष सुविधा नहीं, जनता के अनुपात के अनुरूप सुविधाएँ दी जा रही हैं, तो बजट स्वाभाविक रूप से बढ़ गया है यहाँ का।
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का एक संकल्प है कि दो तक देश को विकसित बनाया जाए, क्या उसी से जुड़ा हुआ बजट है? क्या वो सब रास्तों पर चलने वाला बजट है ये?
ये विकसित भारत की कल्पना का बजट है और फाइव ट्रिलियन डॉलर की अर्थव्यवस्था बनाने का बजट है और देश को तीसरी आर्थिक शक्ति बनाने का बजट है, अंतरिक्ष में एक बड़ी शक्ति बनाने का बजट है।
एक सर सवाल उपचुनाव पर ले लेते हैं। उत्तर प्रदेश में 10 विधानसभा सीटों पर उपचुनाव होने जा रहा है। अब विपक्ष कह रहा है कि 10 की दसों सीटें जीतेंगे।
वो मुंगेरी लाल के सपने देख रहा है। पिछली बार उसने जो भ्रम फैलाकर कुछ आशा से अधिक सफलता प्राप्त की या उल्टे हम ये कहें कि हमें अपेक्षित सफलता नहीं मिली, वो सिर्फ ये था कि उन्होंने भ्रम फैलाया और भ्रम फैलाने में सफल भी हुए, इसमें भी कोई शक नहीं। उन्होंने कहा हम संविधान बदल देंगे, उन्होंने कहा कि हम आरक्षण ख़त्म कर देंगे। कुछ वर्ग विशेष इसके भ्रमजाल में फंस गए, लेकिन अब उनके भी समझ में आ गई कि संविधान बदलने की कोई मंशा या आरक्षण समाप्त करने की कोई मंशा भारतीय जनता पार्टी की नहीं है। अब उनका भ्रमजाल नहीं चलेगा, काठ की हंडिया बार बार नहीं चढ़ती।
शुक्रिया सर। तो उत्तर प्रदेश क्या पूरे देश के लिए एक सबको सबको ले चल, एक साथ ले चलने वाला बजट, आम बजट पेश किया गया है और आने वाले समय में जिस तरीके से प्रधानमंत्री का एक सपना है कि दो तक भारत विकसित राष्ट्र बने, जिसको लेकर चलने वाला बजट है। अब हालाँकि विपक्ष इस मामले को लेकर भले ही प्रदर्शन कर रहा हो, लेकिन जनता क्या सोचती है फिलहाल इस बजट के बारे में सभी वर्गों को एक साथ में लिया गया है। कैमरा पर्सन मोनू के साथ अनूप सिंह, KhabarFast, लखनऊ।